सो दोस्तों Instagram पर एक नया अपडेट आया है, यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ है message request are changing to help keep people safe will making new connections, first message will now be sent as invitation to chat. ठीक है, तो यहाँ ओके मैं करता हूँ। उसके बाद देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक बार message किया, उसके बाद दोबारा मैं message नहीं कर सकता हूँ, ठीक है, जब तक कि वहाँ से एक्सेप्ट ना किया जाए। तो इसे हटाना किस तरीके से वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखला देता हूँ। जैसे यहाँ पर मैं किसी और को भी अगर message करता हूँ जो दोस्तों, तो यहाँ पर जैसे मैं शाहरुख खान को message कर रहा हूँ तो यहाँ पर जो है लिखा हुआ आ रहा है दोस्तों invite invite Shahrukh Khan I M S R K to chat, you can only send message in this invite, remember to follow community guidelines respectfully when messaging others for the first time. यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपको बतलाया जा रहा है कि आप जो है एक ही बार अब Instagram पर किसी को भी message कर सकते हो, ठीक है। तो ये नया अपडेट आया हुआ है जिसके थ्रू अगर आप किसी को यहाँ पर जो message करना चाहते हो दोस्तों तो उसे आप एक ही बार message कर सकते हो। यानी कि जो भी आपको लिखना है तो एक ही बार में आप एक ही सेंटेंस में जो भी आपको लिखना है यहाँ पर वो एक ही बार में आप लिख दो, जितना भी लंबा लिखना है। अगर आप दूसरा बार में लिखने जाते हो दोस्तों तो आप नहीं लिख सकते हो, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैं जितना लंबा लिखना चाहूँ उतना लंबा फर्स्ट बार में लिख सकता हूँ, लेकिन सेकेंड बार अगर मैं message करता हूँ तो यहाँ पर है दोस्तों उसे मैं नहीं लिख सकता, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो जितना भी लंबा सेंटेंस आपको एक बार में लिखना है वही चीज़ आप यहाँ पर लिख दो, क्योंकि आप बार बार message नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो इसे हटाना किस तरीके से है दोस्तों वो चीज़ अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और मिलता हूँ दोस्तों, अभी हम बात करते हैं कि आपको इसे किस तरीके से हटाना है। सबसे पहले दोस्तों अगर आप प्ले स्टोर पर जाना, प्ले स्टोर पर जाने के बाद आप सर्च करना दोस्तों Instagram, या फिर आप ऐप स्टोर पर जाकर सर्च करना Instagram. जो नया अपडेट आया होगा दोस्तों उसे आपको अपडेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आ जाना है, ठीक है। अब यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आप जो है यहाँ पर इसे हटा अभी नहीं सकते हो, ठीक है। यानी कि दोस्तों एक ही चीज़ से आप बार बार message नहीं कर सकते हो, और अभी इसका कोई सोल्यूशन नहीं निकला है दोस्तों कि आप किसी को message करना चाहते हो तो एक ही आईडी से बार बार उसको आप message नहीं कर सकते। तो ये नया अपडेट आया हुआ है Instagram की तरफ से, यानी कि मैंने देख सकते हो यहाँ पर एक बार मैं इतना लंबा message कर दिया, लेकिन अब दूसरा बार जो है यहाँ पर message मैं नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो लिख दिया गया यहाँ पर this account can't receive your message because they don't allow new message request from everyone, ठीक है। यानी कि दोस्तों किसी से भी अभी ये मतलब बात नहीं हो सकता है। आपने जो एक बार message कर दिया वही कर दिया, अब जो है नेक्स्ट टाइम से आप message नहीं कर सकते हो, ठीक है, जब तक उधर से जो है एक्सेप्ट ना हो जाए। यानी कि दोस्तों जब तक उधर से एक्सेप्ट नहीं होता है तब तक आप फिर नया message नहीं कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आपको जो है यहाँ पर ये आपको प्रॉब्लम देखने को मिलता है। अगर इसे आप हटाना चाहते हो तो अभी तो आप नहीं हटा सकते हो। बाकी जो है दोस्तों नेक्स्ट अपडेट में Instagram हो सकता है ये सारी चेंजिंग करे। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, और मिलता है कोई नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।